सो, इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे that is about the general science for railway exam. Railway exam के लिए science सामान्य विज्ञान को कैसे पढ़े, सामान्य विज्ञान General science की प्रिपरेशन कैसे करें, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और देखो इसको बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि अगर हम बात करते हैं रेलवे में तो रेलवे में काफ़ी ज़्यादा होता है, काफ़ी ज़्यादा वेटेज होता है, टू मच वेटेज होता है, ठीक है। तो रेलवे के जो एग्जाम है, for example A L P loco pilot का एग्जाम हो गया, जयन का एग्जाम हो गया, ग्रुप डी ntpc technician वाला हो गया, आरपीएफ रेलवे पुलिस वाला हो गया, तो इन सब में science का वेटेज काफ़ी ज़्यादा है, टू मच वेटेज है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा वेटेज है। तो सर इसकी प्रिपरेशन कैसे करें, क्योंकि देखो science का सब बहुत अच्छे तीन फायदे हैं। Science क्या होती है, टाइम सेविंग सब्जेक्ट है, समझना, टाइम सेविंग सब्जेक्ट है। कैसे, मान लो नब्बे मिनट में आपको सौ क्वेश्चन करने हैं और वहाँ चालीस क्वेश्चन अगर science के दिए तो मुश्किल से अगर ढंग से science पढ़ी होगी तो दस मिनट में आप कर लोगे, बीस मिनट में कर लोगे, तो बचे हुए सेवेंटी मिनट आपको मैथ प्लस रीजनिंग को सोल्व करने में मिलेगी। ध्यान से देखना, मैथ रीजनिंग और किसी सब एग्जाम में जीके है, ठीक है, तीन चीज़ों में आपको मिलेगी। जीके और science दो सब्जेक्ट ऐसी है कि अगर आपने ढंग से पढ़ ली, ढंग से इनके कंसेप्ट क्लियर कर लिया तो फटाफट आप चालीस क्वेश्चन मुश्किल से बीस मिनट तो ज़्यादा बता रहा हूँ, कई सारे तो दस मिनट में देकर टिक लगा, टिक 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 टिक, ये खत्म। क्योंकि मैथ में तो आपको फिर भी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, तो ये तो टाइम कंज्यूम करने के लिए कई सारे चार पांच क्वेश्चन तो ऐसे बड़े भी देगा ताकि वहाँ पर आप अटक जाओ। तो science तो आपको बिल्कुल अच्छे से पढ़नी है। और science के लिए सर कैसे पढ़े, तो मैं किसी का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ। Six to tenth, six to tenth NCERT को पढ़ लो। एनसीईआरटी की जो science की किताब आती है सिक्स टू टेंथ, इनको अच्छे से आप थ्रोली स्टडी कर लो। वैसे तो देखो नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी में कवर हो जाता है, लेकिन अगर आपके बेसिक क्लियर नहीं है, आप बिल्कुल science में नए हो, आपको science नहीं आती है, तो आपको सिक्स टू टेंथ एनसीईआरटी पढ़ लो, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है कि सिलेबस नोट करना है और पर्टिकुलर टॉपिक भी देख लो, सिलेबस में कौन कौन सा टॉपिक है, तो टॉपिक वाइज स्टडी कीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, क्वेश्चन लगाने हैं उसमें जितने भी बनेंगे। फिर आपको करना है P Y Q previous year question, जो भी रेलवे के एग्जाम में पूछे गए उन क्वेश्चन को आप सोल्व कीजिए, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, मॉक टेस्ट देना, मॉक पर लगातार क्वेश्चन लगाइए, इससे आपका एग्जाम निकल जाएगा, ठीक है। एक कोई भी पीवाईक्यू के लिए रेफरेंस बुक आप ला सकते हो, ठीक है। आप एसएससी के क्वेश्चन कर सकते हो, किसी भी अदर एग्जाम में जो भी General science पूछी गई है वो क्वेश्चन भी कर सकते हो, क्योंकि क्वेश्चन का लेवल हमेशा सेम रहता है। क्वेश्चन का science में कोई क्वेश्चन चेंज नहीं होते। Science में अगर पूछ लिया जाए कि ब्लड का पीएच कितना होता है, तो चाहे एसएससी में पूछो या रेलवे में पूछो, कभी वैल्यू चेंज होगी, क्योंकि देखो science के क्वेश्चन मैक्सिमम रिपीट होते हैं इस एग्जाम से उस एग्जाम, उस एग्जाम से इस एग्जाम, ठीक है। तो science किसी के लिए पढ़ो, चाहे रेलवे की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, एसएससी हो गए, सीडीएस हो गए, यूपीएससी हो गए, आरपीएससी, आरएस हो गए, स्टेट एग्जाम हो गए, जहाँ पर सामान्य विज्ञान science पूछी जाती है वहाँ पर इतनी स्ट्रेटजी आपको करनी है। लेकिन रेलवे और एसएससी दो ऐसे एग्जाम है, रेलवे और एसएससी, यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहीं से स्टेट वाले एग्जाम कॉपी करते हैं, तो इतना आपको डरना नहीं है। और बुक की बात बताऊं तो General science के लिए आप चाहो तो स्पेशल लूसेंट की बुक आती है। वैसे तो सिक्स टू टेंथ एनसीईआरटी पढ़ लोगे तो मोर देन सफिशिएंट है, फिर भी अगर आप लाना चाहो तो लूसेंट की ला सकते हो, अरिहंत की ला सकते हो। एक नियॉन पब्लिकेशन की भी बुक आती है, नियॉन पब्लिकेशन पर्सनली ये भी मुझे काफ़ी अच्छी बुक लगी, ठीक है। तो नियॉन पब्लिकेशन की भी आप बुक परचेज कर सकते हो। इतना कर लीजिए, मोर देन सफिशिएंट है, आपका एग्जाम निकल जाएगा। Thank you so much. Channel पर नए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।